स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज की इस वीडियो में हम बिहार समान ग्यान का तीसरा भाग लेके आ रहे हैं मतलब कि हमने बिहार समान ग्यान के लिए दो भाग आलरेड़ी अपलोड कर दिया है आपको उनका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर पहले कमेंट बाक्स पर मिल जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो सब्सक्राइब करिए इस्टेडी फर जाफ चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए ये वीडियो सुरू करें उससे पहले आपको बता दे कि यहाँ पर इस वीडियो में कुल मिला के 25 क्वेस्टन आएंगे आपको एक समय पर एक क्वेस्टन दिखेगा उसके चार बिकल्प दिखा जाएंगे तो समय राते आप अपना उत्तर हमें कमेंट करके बताते रहेंगे तो चलिए सुरू करें देखे पहला क्वेस्टन है कि चंदगुप्त मौर के गुरू थे और यहाँ पर आपको आपसन मिल जाएंगे इनमें से सारे क्वेस्टन बिहार से ही रिलेटेड होंगे तो यहाँ पर आपको आपना उत्तर हमें कमेंट करके बताना है तो चंदगुप्त मौर के गुरू का नाम था चाड़क और इन्हें बिशुडुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है और यह मौर वन्स के जो मौर वन्स का आस्थापना होई इसमें इनका बिशेश रोल रहा अगला कोश्चन की राम चंदर सर्मा किस गाओं से थे राम चंदर सर्मा तो यहाँ पर हम दो से तीन सेकंड रुक रहे हैं ताकि आप अपना उत्तर हमें कमेंट करके बता दिया करें तुरंद तो यह थे अमराहा से कहां से थे अमराहा से अगला कोश्चन कि बिहार का सोक निम्लिकित में से किसी कहा जाता है बेहद असान कोश्चन तता महत्पूर्ण भी है इस कोश्चन को आप इस्टार मार्क कर लेंगे ये इस्टार मार्क करने लाए कोश्चन है क्योंकि कई बार पूचा जा चुका है बिहार का सोक काते हैं कोसी नदी को जो कोसी नदी है इसको काते है बिहार का सोक अब इसे बिहार का सोक क्यों कहा जाता है तो ऐसा इसलिए होता है कि जब भी इसमें ज़्यादा पानी होता है ये बिहार के लिए तबाही लेके आती है जिस प्रकार जो दामोधर नदी है उसको बंगाल का सोक कहते हैं पच्छिम बंगाल का उसी तरह जो कोशी नदी है उसको बिहार का सोक कहा जाता है अगला कोश्चन उससे पहले आपको बता दें कि अगर आप इसका PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप उस वेबसाइट पर जाएगे इसका PDF और इसके साथ साथ और भी चीजों का PDF डाउनलोड कर पाएंगे अगला कोश्चन है कि बिहार में तेल सोधक कारखाना कहां पर है तो इसके लिए साथ तरह बरावनी में बिहार में जो तेल सोधक कारखाना है इनमें से बरावनी में है अगला कोश्चन कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक कहां पर हुई थी कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक कहां पर हुई थी तो यह हुई थी पतना में कांग्रेस सोसलिस्ट पार्टी की पहली बैटक पतना में हुई थी और पतना बिहार की राजधानी भी है अगला कोश्चन की बिहार में बहने वाली नदियों में से किसका उधगम अमर कंटक से है तो यह है सोन नदी सोन न दिया है और ये आती है कहां से अमर कंटक की पाड़ियों से तो इसके लिए सही उत्तर हो जाएगा आपसन नमबर B आगे बढ़ें तो अगला कोश्चन है कि बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है तुरंत अपना उत्तर कमेंट करके बता दिया करिए तो इसके लिए सही उत्तर है कि ये चमड़ा के लिए प्रसिद्ध है अगला कोश्चन कि इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन से जुड़े थे जो बिहार में किसान आंदोलन हुआ था उससे कौन जुड़ा था यह आपको कमेंट करके बताना है तो यह थे राज अंदर प्रसाथ जो की बाद में चलके बारत के पहले राष्पती भी बने अगला कोशन है कि कौन से देश की सीमा बिहार राजे से जुड़ती है इनमेंसे कौनसा ऐसा देश है जो बिहार से सटा हुआ है तो यह है निपाल अगला कुश़्चन कि किस फसल के उत्पादम में बिहार देश आगे है तो यह है मखान क्या है मखान क्योंकि चावल के अगर बात की जाएगी तो हो जागा पच्चिम मंगाल अगर गन्ना की बात की जाती है तो हो जाता है उत्तर प्रदेश अगला कोश्चन की कोकोलत जल परपात बिहार के कौन से जिले में स्थित है कोकोलत जल परपात तो जो कोकोलत जल परपात है यह है नवादा जिले में आप इसका वीडियो का जो भी पीडियो पर आप डाउनलोड कर पाएंगे लिंक दिया गया है अगला कोश्चन है कि स्री नरसिंग नरायन क्या थे नरसिंग नरायन तो ये थे समाजवादी अगला कोश्चन कि आम की वा प्रजाती कौन सी है जो केवल भीहार में उप जाई जाती है मतलब केवल भीहार में होती है तो आम की ऐसी प्रजाती को कहते हैं सफेदा और सफेदा एक ऐसी आम की प्रजाती है जो केवल भीहार में उतपन होती है अगला कोशन कि पुर्वी मध रेलवे चेतर का मुख्याले कहां पर इस्तित है पुर्वी मध रेलवे चेतर तो ये है हाजिपूर में देखिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे जरूर लाइक करिए आपको बता दें कि इसके और भी पार्ट आल्रेडी अपलोड है आपको उनका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगला कोशन है कि निम्रिके जीलों में से कौन सी बिहार में इस्तित है कौन सी बिहार में इस्तित है ये आपको बताना है तो यह है अनुपम जील अनुपम जील बिहार में सेत है अगला कोश्चन की जैप्रकास नरायन कौन से पार्टी से जुड़े हुए थे जैप्रकास नरायन का अपने नाम सुना होगा अगर आप बिहार से हैं तो तो यह जुड़े थे समाजवादी पार्टी से अगला कोश्चन की बिहार की कौन सी नदी पर बहुत देशिये पर योजना का निर्मार कारी किया जाता है तो यह है कोशी नदी जिसे की बिहार का सोक भी कहा जाता है अगला कोश्चन की निमरिकेट में से कौन सा सहर बिहार के सबसे पूरुवी भाग में इस्तित है मतलब कि इन में से देखना है आपको कौन सबसे पूरब मेस्तित है तो ये है कटिहार अगला कोशन की जगत नरायनलाल को किस जेल में भेजा गया था जगत नरायनलाल को कौन से जेल में भेजा गया था तो इनको भेजा गया था बांकीपूर जेल में अगला कोईशन की बिहार में केला उत्पादन का प्रसिद छेटर कौन सा है केला उत्पादन का प्रसिद छेटर तो ये है हाजिपूर हाजिपूर का केला के बारे में अपने जरूर सुना होगा अगला कोईशन है कि बिहार केसरी के नाम से किसी जाना जाता है बिहार के सरी तो ये हैं डाक्टर स्रेक्रिष्न शिंको अपना उत्तर हमें कमेंट करके तुरंत बताया करिए आप इसका PDF जरूर डाउनलोड करिए का वीडियो खतम होने के बाद आपको लिंक किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा अग्ला की मखहान की खेती के लिए जेश का गडिय राज कौन सा है तो बहत असान क्वेश्चन क्युआ कि अभी ये आया था तो हमने अभी देखा था कि बिहार में सबसे अधिक मखान का उतपादन होता है अगला कोशन के पुराना बिहार का कितना प्रत्षत जमीन लेकर जारखंड राज बनाया गया तो जो बिहार पुराना बिहार था मतलब कि जिसमें जारखंड भी मिला हुआ था इसका लगभग 45% जमीन लेकर के उसे बना दिया गया जारखंड मतलब कि आज का जो आप बिहार देखते हैं ये कि ओल लगबग 55% है पहले की अपच्छा अगला कोश्चन की बिहार में कोईले का अनुमानित बंडार कितना है तो ये है 16 करोड टन अगला तथा आज का अन्तिम कोश्चन की संपूर्ण बिहार राज इस्तित है किस तरह के मैदान में तो संपूर्ण बिहार मैदानी छेतर में इस्तित है तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही आप इस वीडियो को लाइक करिए इसका पेडियो डाउनलोड करिए link description में दिया जा चुका है इसी तरह की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को subscribe करें Thank you